स्पोर्ट्स से जुड़ी किसी भी अपडेट के लिए स्पोर्ट्स तक को सब्सक्राइब करें और हमारे फेसबुक और इंस्टाग्राम पेज को भी जरूर फॉलो करें।
तो अब super sunday है, super sunday यानी कि डबल हेडर, यानी कि दो मैच, और ये दोनों मैच कहीं ना कहीं शायद जो चौथी पांचवी पोजीशन की लड़ाई है उसके साथ जुड़े हुए हैं। सबसे बड़ा मैच तो ये होगा नॉर्थ इंडियन डर्बी, यानी कि दिल्ली वर्सेस पंजाब। पंजाब जीत के आ रहा है, हारते हारते जीत के आ रहा है, और दिल्ली भी जो है ऐसे ऐसे ही खेल रहा है। लेकिन आखिरी मैच में दिल्ली के सलामी बल्लेबाजों ने जो टेम्पलेट सेट किया है, मुझे लगा शायद पंजाब ने उसी को फॉलो किया। अब दिल्ली और पंजाब आमने सामने है, ये मैच अहमदाबाद में खेला जाएगा। दिल्ली के लिए इस मैच में ये है कि उनको कंसिस्टेंसी मेंटेन करके रखनी है, क्योंकि दिल्ली अपने सलामी बल्लेबाजों पर बहुत ज़्यादा निर्भर करता है। अगर उनके सलामी बल्लेबाज पावर प्ले का पीरियड निकाल देते हैं फिर इस टीम को रोकना मुश्किल है। और हेटमायर के रन बनाने से इस टीम में कॉन्फिडेंस अलग तरह से आया है। हालांकि उनको थोड़ा सा बॉलिंग जो उनके कॉम्बिनेशंस हैं उनको ट्वीक करना पड़ता है। पंजाब के लिए जीत जरूरी है आखिरी चार की लड़ाई में बने रहने के लिए, क्योंकि अभी उन्होंने एक मैच जीता है, उनके छः पॉइंट्स हुए हैं और वो पांचवी पोजीशन पर हैं। लेकिन पांचवी से चौथी पर जाना आसान नहीं होगा। उनको देखना होगा जो टॉप चार टीमें वो कैसा खेल रही हैं, और साथ ही साथ अपने आप को उस काबिल रखना होगा जहां पर आप ऊपर जा सकते हैं। पंजाब ने दिलचस्प चेंज किया था, हरप्रीत बराड़ हरप्रीत बराड़ ने लेकिन जो सात बॉल की वो स्पेल डाली जिसमें उन्होंने विराट, मैक्सवेल और एबी डिविलियर्स को आउट किया, वो पंजाब को देगा एक तरह से बूस्ट। बिश्नोई ने बड़ा अच्छा बॉल डाला है, उनकी तेज गेंदबाजों ने, शमी और मेरेडिथ ने जिस तरह विराट को अटैक किया तो उनकी तेज गेंदबाजी भी अब चल रही है। तो बात वही आ जाती है कि on a good day Punjab is very good, on a bad day क्या पंजाब के पास वो विकल्प हैं? निकोलस पूरन की बैटिंग एक मेजर कंसर्न है। मयंक अग्रवाल क्या फिट हो गए हैं, क्या उनका हाथ ठीक हो गया है? और मेरा ये मानना है अगर मयंक अग्रवाल फिट नहीं हुए हैं तो पंजाब को डेविड मलान को खिलाना चाहिए। डेविड मलान दुनिया के नंबर एक टी ट्वेंटी प्लेयर, आप ओपन कराइए मलान और राहुल के साथ ओपन कीजिए। क्रिस गेल ने तो जबरदस्त बैटिंग की है, वो तीन नंबर। निकोलस पूरन नहीं होंगे तो आप बावजूद उसके मलान को खिलाना पड़ेगा। निकोलस पूरन का जो शून्य है वो टूट नहीं रहा। फिर दीपक हुड्डा है, सरफराज है, एक और बैट्समैन आपको इंडियन डालना होगा। आप उसके लिए मनदीप सिंह को रख सकते हैं, सरफराज को रख सकते हैं, मनदीप को रखना फायदेमंद भी हो सकता है। तो मुझे लगता है ये चेंजेस पंजाब को करने होंगे। अगर पंजाब ये सोच रहा है कि हम बैठे हुए हैं जीत जाएंगे, वैसे नहीं होगा। राहुल ने भी वो जिस तरह से फिनिश किया था पिछले मैच में, उन्होंने इक्यानवे रन की मैच जिताने वाली पारी खेली थी। लेकिन अब देखना यह है कि पंजाब क्या करता है। दूसरी तरफ दिल्ली, वो अपने सलामी बल्लेबाजों पर बहुत ज़्यादा निर्भर करते हैं, लेकिन उनके पास तीन नंबर पर अभी भी स्टीव स्मिथ हैं, ऋषभ पंत हैं, हेटमायर ने भी एक ज़बरदस्त पारी खेली थी। लेकिन आ, देखना यह होगा कि उनके सलामी बल्लेबाजों को शमी और मेरेडिथ कैसी बॉल डालते हैं। अगर शमी और मेरेडिथ ने ऊपर से दो आउट कर दिए तो दिल्ली के लिए आसान नहीं होगा। लेकिन ये मैच सेटअप कर सकता है कि आईपीएल में अब क्या होगा, चौथे नंबर के लिए क्या पंजाब में दम है कि नहीं है।
साथ ही साथ एक और मैच है, ये मैच राजस्थान और हैदराबाद के बीच में है और राजस्थान इस मैच को जीतता है तो उनके लिए भी स्टेक पर बहुत कुछ है, वो भी छह पॉइंट पर पहुंच जाएंगे जहां फिलहाल पंजाब बैठा है। पंजाब तो छह से आठ जाना चाहता है, लेकिन हार गया तो छह पे रह जाएगा और राजस्थान अगर हैदराबाद को हराता है तो वो छह पॉइंट पे पहुंच जाता है। राजस्थान के सामने एक ऐसी टीम है हैदराबाद जिनमें खलबली मची हुई है और मुझे लगता है कि वहां पर जिस तरह से मनीष पांडे को पहले ड्रॉप किया गया और एक पोस्ट मैच इंटरव्यू में डेविड वार्नर ने बोल भी दिया था कि जी सेलेक्टर्स का डिसीजन था मनीष पांडे को ड्रॉप करने का, मुझे लग रहा है उसका खामियाजा भी शायद वार्नर को भुगतना पड़ा है क्योंकि कप्तान बदल दिया गया है। हैदराबाद पर नजर रहेगी बिकॉज कप्तान को बदल दिया गया है और ये हंड्रेड परसेंट है कि वार्नर इस मैच की ग्यारह में नहीं खेलेंगे। अब क्या वो जेसन रॉय को खिलाते हैं ताकि ऊपर से बेयरस्टो और जेसन रॉय के उस सलामी जोड़ी को एक बार फिर से आप एक साथ लेकर आए। मैच दुनिया के बड़े-बड़े मैच जिताने वाली जोड़ी, मेरे ख्याल से ऐसे करना चाहिए। या फिर दूसरी ऑप्शन है कि वो रिद्धिमान साहा से अगर ओपन कराएं और फिर नीचे जेसन होल्डर को खिलाएं, ये फैसला उनको लेना होगा। लेकिन मेरा ये मानना है कि अगर वो जेसन रॉय और बेयरस्टो के साथ जाएं तो उनकी बैटिंग थोड़ी सी इंप्रूव हो सकती है। भुवनेश्वर की फिटनेस पर भी बहुत कुछ निर्भर करेगा। लेकिन आपको करना यह है कि DAFA News पर जाना है दोस्तों। DAFA News पर जैसे ही आप जाएंगे, एक तो खबरें मिलती हैं, साथ ही कॉन्टेस्ट भी चलते हैं और उन कॉन्टेस्ट में आप अगर हिस्सा लेंगे आपको प्रेडिक्शंस करनी होंगी। सिंपल प्रेडिक्शंस है, मसलन दिल्ली वर्सेस पंजाब में छक्के कौन मारेगा, क्या वो क्रिस गेल मारेंगे, क्या वो केएल राहुल मारेंगे, ऋषभ पंत मारेंगे, पृथ्वी शॉ मारेंगे, हेटमायर मारेंगे, शिखर धवन मारेंगे। भाई वो तो ऐसे ऐसे बड़े-बड़े बल्लेबाजों का मैच होगा कि आप ये भी प्रेडिक्शन कर सकते हैं कि चौके सबसे आगे कौन मारेगा। आप प्रेडिक्शन कर सकते हैं कि कोई सैकड़ा आ रहा है कि नहीं आ रहा, कौन सा बल्लेबाज वो सौ बना सकता है, पचास कितने प्लेयर हैं जो बनाएंगे। साथ ही साथ बेस्ट बॉलर कौन होगा, क्योंकि जहां पर हाई स्कोरिंग आप एक्सपेक्ट करते हैं लड़ाई, वहां पर गेंदबाजों पे बात आ जाती है ना। पहले पावर प्ले में पहली टीम कितने रन बनाएगी, दूसरी टीम कितने रन बनाएगी, तमाम तरह के प्रेडिक्शंस आप कर सकते हैं। और जो दूसरा मैच है, मैं तो उसमें यह देखना चाहूंगा कि क्या जेसन रॉय और बेयरस्टो की जोड़ी एक साथ आएगी। तो इस आ, आ, संडे पर मेरी नज़र है, आपकी भी नज़र रहेगी। और कोई भी सवाल हो आपके पास जो आप मुझसे जानना चाहें, हम स्पोर्ट्स तक पर तो आएंगे ही दोपहर को पौने तीन बजे से लाइव, लेकिन कोई भी सवाल अगर आप जानना चाहें तो प्लीज़ आप मुझे ट्विटर और इंस्टाग्राम पे फॉलो करके आस्क स्पोर्ट्स तक हैशटैग के साथ भेज सकते हैं। घर पे रहिए, मास्क लगा के रखिए, ध्यान रखिए और स्पोर्ट्स तक को सब्सक्राइब कर लीजिए।
स्पोर्ट्स से जुड़ी किसी भी अपडेट के लिए स्पोर्ट्स तक को सब्सक्राइब करें और हमारे फेसबुक और इंस्टाग्राम पेज को भी जरूर फॉलो करें।